हाई फ्रेंट्स वेलकम बैक टूब यूट्यूब चैनल तो फ्रेंट्स मैंने पिक की है और सोजा कि आपके साथ इसे अन्बॉक्सिंग करते हैं तो हम एक एक करके देखते हैं कि हमने क्या-क्या ओर्डर किया है चलिए हम पहले इसे अन्बॉक्स करते हैं अब हम एक एक करके देखेंगे कि इसमें क्या-क्या है यह मार्क्स कास्मेटिक का आईबरो पेंसिल है गाइस इसे मैंने 45 में खरीदा है थी यह देखें ब्राउन कलर में है बहुती स्मूद है गाइस जब हम इसको आईबरो फिल करते हैं तो इससे बहुती नैचुरल लुक दिखता है और 45 में गाइस तो 45 में इसकी कॉलिटी बहुत अच्छी और यह बहुत अच्छा प्रोड़क है गाइस आप भी इसे ले सकते हैं नेक्स्ट यह मिस्क्लेर की नील पेंट है गाइस इसको मैंने थटी तरी में कुछ लिया है यह देखें इसका शेट आप यह औरेज कलर में है शायद आपको ठीक से इसका कलर समझ में नहीं आएगा क्यामरे की वज़े से यह और इसकी टाइप है गाइस बहुत अच्छा है 50% off में मैंने इसे लिया है नेक्स्ट यह इससाइड कॉस्मेटिक का निउट काजल है गाइस जो 84 में मैंने इसे लिया है यह भी बहुत अच्छा है गाइस वाओ पटरी स्मूथ गाइस 84 में आपको निउट काजल वो भी इतनी अच्छी क्वालिटी बहुत अच्छा है गाइस आप भी इसे ले सकते है इसका एक्च्छल प्राइस I think 100 अबफ ही है लेकिन सेल के दौरान मुझे यह 84 रुपीस पे पड़ा यह भी बहुत अच्छा है गाइ कोई निउट काजल तो आप यह जरूर ले सकते हैं नेक्स यह गाइस यूस बीडी का कंसीलर है जो शेड है इसका I think 01 वांप सैंड है गाइस यह बहुत अच्छा है यह अल्रेडी मैंने इसको पर्चेस किया था वह खतर हो चुका है तो मैंने इसे पर्चेस किया है आप दे है दिखिये कैस अगर आप को कट्रेक्टर कणना भी है अगल पिंडीके ल है यह थी एक आफ हैसे कर सकते हैं गजा भूद अच्छा है गाईस यह Krista क्वालेटी आपको क्या ही मिलेगा नेक्स्ट ये स्वीज बीटी का अगेंट मैंने आई लाइशस खरीदे हैं ये देखो 84 के आस्ट ये भी गाइस बहुत अच्छे आप देख सकते हैं अल्रेडी इसके कई जो है ना गाइस मैंने पास है बहुत सारे लास्ट वीडियो में मैंने भी आपको ये रिकेमेंट किया था गाइस वो कोई दूसरा विरियंट था अभी ये दूसरा है गाइस मैंने बचा बगाया नेक्स्ट गाइस ये लाइक भी पीच बिल्क सॉफ्ट क्रीम है ये बहुत अच्छी है गाइस आप देख सकते हैं त्री 500 ग्राम का ट्यूब है ये 450 आइधिक 500 के आसपास है लेकिन सेल के दौरान आपको फ्लाइट 50 परसंट या 45 परसंट आफ में मिलता है जो अफॉर्डेबल इसके के लिए बहुत अच्छा है ये देखिया गाइस स्कीन में लगाने के माद में थोड़ा सा मसाज करने के माद में ये अच्छी तरीछा से अब्साब हो जाता है ये आफॉर्डेबल सकीन केर में अगर आप इसे शाब बिल करना चाहते हैं तो जरूर कर सकते हैं नेक्स्ट ये दूसरा वाला मॉक्स है गाइस इसे अब आण देख सकते हैं यह जो है ना वाउ के बाड़ी वाश है यह बच्छों के लिए है बहुत अच्छी है यह बाइवन गेट वन में मैंने इसे यह ट्यूलिप के पेकप रिबॉवर कॉटन पैट से गाइस फस मैंने इसका लास्ट जो ऑडर किया था वो छोटा वाला था 50 पीसेस का था गाइस और यह अभी जो है यह 100 पीसेस का है जो 124 के आसपास पड़ा है गाइस बहुत अच्छा है गाइस पेकप रिबॉवर के जल्दी जल्दी से खतम नहीं करना चाहते है तो नेक्स्ट यह खादी नेचुरल का हेर सीरम है काईस यह बहुत अच्छा है और डिडी मैंने इसके कई बॉटल्स यूस कर चुकी हूँ यह हैर को फ्रीज फ्री रखता है गाइस लगाने के बाद में हेर में एक शाइन एड हो जाती है अफॉर्डेबल भी है प्लस 30 एंबल है अगर आप इसे लेना चाहते हैं तो जरूर ले सकते हैं यह बहुत अच्छा है यह भी जो है ना गाइस खादी नेचरल का फेशल स्करप है गाइस 50 ग्राम का है बाइवन गेट वन आफर में था तो मैंने इसे और इसे खरीदा है इसके खादी नेचरल के प्रोडटक्स आप ले सकते हैं अभी मैंने इसको यूज रही किया गाइस यूज करने के बाद मे मैं इसका review आपके साथ share करूगी next यह strawberry का है guys inside cosmetic का sorry guys यह orange का है इसे पहले जो मैंने flavor लिया था वो strawberry का था वो मैंने अब खतम कर चुकी हूँ तो मैं यह restock कर चुकी हूँ guys यह देखे यह भी मुझे बहुत sale के दोरान I think 35 के आसपास यह पड़ा है next यह miss clear का big eyeshadow palette है guys यह भी 100 sorry guys single eyeshadow है यह तो आप यह देख सकते हैं यह भी 100 अबव इथा sale के दोरान I think बेक हूँ यह 94 के अबव आया है बहुत देखें guys कितीन यह बस तपा कीज़े है देख सकते हैं इसमें बहुत सारे shade है guys इसका shade I think मुझे यान नहीं है मैं screen पर mention कर दूँगी oh my god इतना buttery smooth texture है वाव देख सकते हैं guys कितना shining अगर आप इसे लेना चाहें तो definitely ले सकते हैं बहुत प्यारा है बहुत अच्छा है guys जो आपको under 100 रुपीस में मिल रहा है आप देख सकते हैं guys इसकी packaging कितनी लग्जरियस नजरा रही है इसमें बहुत सारे shade है guys मुझे इस shade का चाहिए था तो मैंने ये purchase किया है अगर आपको दूसरा shade चाहिए तो आप बहुत सारे shade है वहाँ पर आप ले सकते हैं next ये third वाला box है guys करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या है ये देखें ये देखें guys ये लेक मी बैसलर वाटर है guys ये pure ये मैंने इसे अभी first time मगाया है ये 200 वाल का है guys इसमें भी बहुत अच्छा उफ़र चल रहा था मेरा जो है ना already बैसलर वाटर वो खताब हो रहा था तो मुझे कोई अच्छा सा बैसलर वाटर री स्टॉक करना था तो मैंने इसमें देखा के बहुत अच्छा उफ़र चल रहा है तो मैंने इसे खरीद लिया अभी मैं इसका review तो आपके साथ इसे यूस करने के बाद ही शेयर करूंगी कि ये कैसा है आपको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए नेक्स्ट ये जो है ना गाइस ये जॉनसस बेबी लोशन है ये ना 375 या 470 के अबव है गाइस जो सेल के दौरान मुझे ये 275 में मिला और ये जो है ना ये दीविया में बोडी लोशन है गाइस ये भी बहुत अच्छा है और इसे में रिस्टॉक करते रहती हूँ मैंने कितनी चीज़े पठीस की है है तो देखें गाइस मैंने ना ये का पिंक होड से इतनी सारी शौपिंग की है और इतनी चीज़े पठीस की हूँ जो बहुत फॉर्डेबुल है इसमें जो न्यू है ना गाइस वो यह लैकिने मैसलर वाटर ये मिस क्लेर का बेक आईशा अगर आपको इसका फॉल रिवीवी चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बताना मैं जरूर दूँगी और मैं इसका फॉल रिवीवीव दूँगी आपको और नेक्स जो है ना गाइस यह खादी नेचुरल का स्क्रब है गाइस फेशल स्क्रब तो इसके भी बारे में मैं यू वीडियो को लाइक कीजिए ताकि आने वाले ज्यादा से ज्यादा वीडियो आप तक पहुंच सकते हैं